हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया है तो लेटेस्ट अपडेट के लिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक करें और साथ ही नोटिफिकेशन बटन पर भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है और ये न्यूज़ आपके लिए एक मौका प्रोवाइड करती है जिससे कि आप 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर अपने मन की बात और साथ ही साथ रोजगार संबंधी बातों को सोशल मीडिया के माध्यम से शिवराज जी तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि इस दिन शिवराज जी जो है अपने संबोधन में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर भोपाल के मोतीलाल नेहरू स्टेडियम से बहुत बड़ी घोषणाएं करने वाले हैं और ये घोषणाएं होंगी रोजगार से संबंधित, महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित और भी कई सामाजिक सोशल मुद्दों से संबंधित। तो दोस्तों, इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें मौका दिया गया है कि हमारी जो भी परेशानी है, क्योंकि हम जानते हैं कि इस समय शिक्षक भर्ती में से काफ़ी त्रस्त हैं महिलाएं, अभी तक किसी भी प्रकार की ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि सोशल मीडिया के माध्यम से जो न्यूज़ निकल करके आई थी कि 8 मार्च को महिलाएं पैदल मार्च करके जो मामी जी हैं साधना सिंह जी, उनके यहाँ पर जाकर के ज्ञापन देने का कार्यक्रम बना रहे हैं। तो दोस्तों, वहां पर ज्ञापन देने के साथ साथ में मोतीलाल स्टेडियम में यदि किसी प्रकार से उनके पास पहुंचकर शिवराज जी के पास ज्ञापन दे दिया जाए तो इससे अच्छा मौका और नहीं होगा। और दोस्तों, महिला दिवस पर निश्चित रूप से शिवराज जी उनकी बात सुनेंगे और जल्द से जल्द कोई ना कुछ इसके बारे में निर्णय लिया जाएगा। तो दोस्तों, चारों तरफ से काफी पॉजिटिव न्यूज आ रही है। तो आइए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं कि 8 मार्च को शिवराज जी का क्या-क्या कार्यक्रम है, वो किस प्रकार की घोषणाएं करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं, जैसा कि आप सब ये देख पा रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसमें है कि महिला दिवस के दिन महिलाओं के लिए बड़ी घोषणा करेंगे सीएम शिवराज सिंह चौहान। अब आगे है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का चौथा कार्यकाल चल रहा है, लेकिन इस बार भी वह कुछ इनोवेटिव कर रहे हैं। सरकारी कार्यक्रमों में कन्या पूजन, वृक्षारोपण के अलावा शिक्षा, रोजगार और स्वास्थ्य पर उन्होंने अपना पूरा फोकस बना दिया है। कहा जा रहा है कि 8 मार्च को महिला दिवस के दिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कोई बड़ी घोषणा करेंगे। इधर महिलाएं भी सोशल मीडिया के माध्यम से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को अपनी जानकारी भेज सकती हैं और भेज भी रही हैं। अब दोस्तों, इसमें आगे है कि 8 मार्च 2021 महिला दिवस, ड्राइवर से लेकर सिक्योरिटी तक सब कुछ महिलाओं के हाथ में होगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ये संदेश देना चाहते हैं कि महिलाएं किसी भी विधा में पुरुषों से पीछे नहीं है। यही वजह है कि महिला दिवस पर मुख्यमंत्री की सुरक्षा की जिम्मेदारी हेतु महिला पुलिसकर्मियों के हाथों में रहेगी।
मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में कार्यक्रम के दौरान भी महिला पुलिस कर्मियों की तैनाती रहेगी। यहाँ मुख्यमंत्री महिलाओं के लिए बड़ी घोषणा कर सकते हैं। दोस्तों, यही वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें कि ये बात हम अपनी पहुंचा सकते हैं मुख्यमंत्री जी तक। अब दोस्तों, आगे और क्या है कि मध्य प्रदेश की महिलाएं सरकारी नौकरी और रसोई गैस में टैक्स माफ चाहती हैं। दोस्तों, कई सारे सोशल मुद्दे हैं, नौकरी की भी बात है, है ना, काफी समय से बेरोजगारी चल रही है, साथ ही महंगाई भी है। तो 15 अगस्त 2020 को मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी कि मध्य प्रदेश में सभी शासकीय कार्यक्रम बेटियों की पूजा से शुरू किए जाएंगे, जिससे बेटियों और महिलाओं का सम्मान का भाव सबके मन में जागे। और अगले ही दिन से शासन ने आदेश जारी कर दिया था। इस बार महिलाएं चाहती हैं कि उनके सम्मान के साथ सरकार उनके रोजगार की भी चिंता करे। बेरोजगार शिक्षित लड़कियां, बेरोजगार अशिक्षित लड़कियां, पति से विवाद के चलते अलग रह रही महिलाएं, विधवा महिलाएं एवं परित्यक्ता महिलाओं को रोजगार की सख्त जरूरत है। इसके अलावा घरेलू महिलाएं चाहती हैं कि सरकार से कोई करोड़ों की योजना नहीं चाहिए, लेकिन रसोई गैस सिलेंडर में टैक्स माफ तो किया ही जा सकता है। तो दोस्तों, इसी प्रकार से जो शिक्षिकाएं हैं, हमारी चयनित शिक्षिकाएं हैं, वो इस प्रकार से मांग रख सकती हैं सोशल मीडिया, ट्विटर्स के माध्यम से। आगे है कि सरकारी उत्कृष्ट विद्यालयों में छात्राओं को मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग दी जाएगी। दोस्तों, ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है कि 8 मार्च को महिला बाल विकास विभाग ने महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए सरकारी और उत्कृष्ट स्कूलों की कक्षा 9 से 12 तक की छात्राओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग दी जाएगी और इसका नाम अपराजिता रखा गया है, जिसे 311 विकास खंडों में 15 से 20 दिन की ये ट्रेनिंग रहेगी। और इस ट्रेनिंग में सेल्फ डिफेंस वाले खेल जूडो, कराटे और ताइक्वांडो की विशेष रूप से ट्रेनिंग दी जाएगी। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी थी कि 8 मार्च को हम पैदल मार्च के साथ ही जो भी चयनित शिक्षिकाएं हैं वो मुख्यमंत्री से भी मिलें और वहां पर ज्ञापन दें और अपनी बात को पुरजोर तरीके से रखें, तो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ अच्छा आ, सुनने को मिलेगा, अच्छी न्यूज़ सुनने को मिलेगी। तो दोस्तों, ये एक जानकारी थी जो कि मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करा दी। अब सोशल मीडिया के माध्यम से आप भेज सकते हैं अपनी आवश्यकताओं को, रोजगार से संबंधित व अन्य से संबंधित। तो धन्यवाद दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को। जय हिंद।